स्वागत है आपका ब्रेक बाद बजट की तबाम बड़ी खबरों को हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं और बजट में युवाओं और रोजगार पर खासा फोकस रखा गया शिक्षा के लिए लगबग 1.5 लाग करूर का आवंटन था जो पिछले बजट से 32 फीजदी जादा है नौकरियों स्किल ट्रेनिंग से जुड़ी पाँच योजनाओं का विशेश रूप से ऐलान किया क्या our government will launch a comprehensive scheme for providing internship internship opportunities in 500 top companies to one crore youth in five years they will gain पुप्रीचारा गडिधने जी करताब से लिजलिव ठारी बीसमे कार्या खरीए इंधने,डने लिएने पी रूपित अप्रिम कार्वारे ग।्रिवाइज भी उल्साच्टर ग। सुखंप इन धृब इंधने बीजिते हैं, और वहीं बजट के बाद हमसे खास बातचीत में रेल मंतरी अश्विनी वैशनव ने कहा कि बजट में रोजगार बढ़ाने पर फूकस है नए रोजगार स्किल डेवलिप्मेंट के लिए सरकार ने बजट में पाँच नई स्कीम लाँच किये विट मंतरी निर्मला स्कीता रमन ने विट वर्श दोजाच वजट पच्चेस के लिए बजट पेश किया सरकार का दावा है कि ये विक्सित भारत का बजट है उसकी नीव को और मजबूत करने वाला बजट है लेकिन इस बजट की और क्या कुछ बारिकिया हैं बात करने के लिए हमाएं साथ केंदरी मंतरी अश्वनी वैशनवजी मौजूद है पहला सवाल यही कि इस पूरी बजट की जो आत्मा थी वो यही थी कि सरकार रोजगार ज्यादा बनाना चाहती है क्या यह एक समस्या थी जिसको सरकार ने एहसाज किया जिसको माना की रोजगार के मोर्चे पे कहीं कमिया रह गी है और यही वज़ा है कि बजट पे ज़्यादा फोकस है और आप कैसा देखते हैं प्रधानमंत्री शी नरेंदर मोदी जी ने भारत के अर्थ विवस्ता को हर सेग्मेंट एकॉनमी के हर सेक्टर को और समाज के हर वर्ग को एमपावर किया है और एक ऐसी फाउंडेशन बनाई है जिस फाउंडेशन पे बहुत बड़े काम किये जा सके है अगर आप आज के बजट को देखें तो उस पॉलिसी का उस फोकस का कंटिनिवेशन है साथ ही साथ बहुत बड़ा फोकस है एक फोकस्ट एम्प्लाइमेंट जेनरेशन स्कीम की जिसमें पांच स्कीम्स आज मानिय वित्मंतरी जी ने अनाउंस की है इन पांच स्कीम्स के द्वारा बहुत बड़ी मात्रा में रोजगार का स्रुजन होगा अगर आप देखें स्टाट अप इंडिया के जरिये से मेक इन इंडिया के जरिये से और जो इन्वेस्टमेंट हो रहा है इंफ्रस्ट्रक्शन में उन सब के माध्यम से देश में संदेश दिया मास में उसमें आपने कहा कि भारत को और मजबूत करने वाला बज़ग है जब लगतार विक्सित भारत पे इतना फोकस कर रहे हैं सेक्टर्स को क्या आप कर रहे हैं और आपको क्यों लग रहा है कि यह फांडेशन को और स्ट्रॉंग करेंगा आप आप को प्रवानमंत्री श्री नरेंडर मोधी जी ने हमेशा बहुत फोकस किया, जो कमजोर वर्ग है, उनको ज्यादा से ज्यादा इंपॉर्टेंस दे कि उनको एक नए उपरचुनिटीज दे कि उनको एमपावर करने का काम किया, जिनके एस्पिरेशन्स हैं, जो रिस्क ले सकते है उनको उपरचुनिटीज दी स्टाट अप के माद्यम से, जो बाकी किसी भी शेत्र में काम करना चाहे, उनके लिए स्किल इंडिया प्रोग्राम बनाया, तो आप ये देखेंगे, आप दस वर्षों की जो चुन्टिनुटी देखेंगे, वो चुन्टिनुटी आज के आपस में रैशनलाजेशन किया गया है, टैक्स में रिडक्शन हुआ है, साथ ही साथ जो मिडल इंकम का, मिडल इंकम फैमिलीज का सबसे बड़ा जो ड्रीम होता है, अपना घर उसके उपर भी फोकस करके नए प्रोग्राम का अनॉंस्मेंट किया गया है, और अर्बन और आपने देखा, दस फ़र्षों में मोदी जी ने चार करोड पियम आवास योजना के तहट घर बनाए थे, आज अनॉंस्मेंट में तीम करोड और नए घर का अनॉंस्मेंट है और बजट में क्या सस्ता हुआ, क्या महंगा हुआ, इस पर सबकी नजर है, सोना और चांदी सस्ता हुआ, इंपोर्ट पर ड्यूटी 15% से घर का 6% हो गई, इससे सोना चांदी सस्ता हुआ है, वहीं कस्टम ड्यूटी बढ़ने से प्लास्टिक प्रोड़क्ट और उससे कि निगा इसी पर रहती है, क्या सस्ता हुआ, क्या महंगा हुआ, बताएं, क्या सस्ता रहा इस बजट में ऐलान के बाद और कहां पर महंगाई की मार पड़ी। जैसा कि अब बता रहे थे कि सोना चांदी सस्ती होगे, बिल्कुल इस पर इंपोर्ट ड्यूटी 15% से घटाकर 6% कर दी गई है, 9% की भारी कट यहां पर है, और इसके चलते जो गोल्ड वाली जो कंपरीज हैं, जो जूल्ड़ी बनाने वाली कंपरीज हैं, उनको बेनेफि के इंपोर्ट ड्यूट्यू में भी कमी की गई है, यह सस्ता हो जाएगा, मोबाइल फोन, चारजर और मोबाइल फोन के एकसेसरी इस पर जो बेसिक कस्टम ड्यूटी है, वो घटकर 15% हो गई है, इसके लावा कैंसर के पेशेंट को भी सरकार ने रहा देने कोशिश की है, तीन कैंसर की एहम दवायों पर और एकसरे उपकरणों से बेसिक कस्टम ड्यूटी सरकार ने पुरी तरह से हटा ली है, इसके लावा फिश, ब्रूड स्टॉक, श्रिम्प और फिश फीड पर कस्टम ड्यूटी घटकर 5% हो गई है, इसके लावा सोलर पैनल पर अब कस्टम द्यूटी बढ़ी है, अंपॉनियम नाइ bisog Athens पर कस्टम ड्यूटी बढ़ा दी गई है, साध साहत से बढ़ा कर 10% कर दी गई है, और टेलिकॉम उपकरणों पर कस्टम ड्यूटी दस पशन से बढ़ा कर दी गई है, 15% साथी साहत इंपोर्टेट गाडन अंब्रेला और साइन पेट्रो केमिकल, पीवी सी, फ्लक्स बैनर, एक्सरे ट्यूब, यह सस्ता हो गया है और जो महंगा हुआ है, सोलर ग्लास, प्लास्टिक प्रोडट्ट, टेलिकॉम उपकरन, लेबरोट्री केमिकल और एक और आइटम है, वो है सुपारी, यह चीज़े महंगी होगी हैं। इस सहम जानकारी के लिए, तो हमने आपको बताएगी क्या सस्ता क्या महंगा हुआ, फिलाल इस बुलिटिन में इतना ही, लेकिन एटी नाउस वदेश पर भजट को लेकर तमाम विश्टेशन आगे भी जारी रहेगा, देखते रहेए एटी नाउस वदेश, नमस्कार।